हाई एक कलर मराठी करके स्टूडियो में था और उसमें मुझे एक सवाल पूछा था वो चुनाओं के समय जो वादे होते हैं उसके बारे में तो मैंने बताया कि जब महराष्ट में जब विदान सभा का चुनाओ था तो गोपिनात मुंडे जी और देवेंदर जी ने मुझे कहा कि हम लोग टोल समाप तक कर देंगे ऐसा गोशना करना चाहते हैं तो मैंने उनको कहा यह गोशना मत करिए आथिक दूश्टी से इसको बहुत अर्चन आएगी इसका पालन करने में तो बाद में मुझे मजाक में कहा कि तुम समझ रहे हो कि हमारा राज आ रहा है तो मैंने राज आएगा तो यह सौल करना पड़ेगा तो मैंने कहा कि बहुत साल अपोशन पार्टी में रहने के कारण जब हम जाहिर नामा तयार करते थे तो बहुत से गोशनाय करते थे क्योंकि हमको सत्तर रुड पार्टी का अंबो नहीं था पर आपको एक बात बता हो कि यह बात की चर्चा मैंने मराट में उसकी पूरा कारेकरम की यह मनोज वाडेकर के पास है जिसको मराटी समझता हो ले जाए नहीं समझता हो ट्रांसलेट करिए दिल्ली के एक अंग्रेजी अकबार में जिसमें मैंने ना मोदी जी का नाम लिया ना भारतिय जनता पार्टी का नाम लिया ना मैंने कोई 15 लाक रुपे वापस करने के बात की पूरी तरह से 100% निरादार एक टेबल नियूज चापी और वो नूज चापने के बाद राउल गांदी जी को कब से मराटी समझने लगा तो ऐसे भी मैं क्या बता हूँ उनके लिए कि उन्होंने मराटी किसी से समझ लेना चाहिए था बिना समझे उन्होंने ट्विटर पर मेरा अभिनिनन भी कर दिया जो मैंने कहा नहीं वैसे और एक बार उनने इसके पहले भी किया था और इसलिए मैं आप मित्रों से यही प्राथना करूँगा कि मैं किये वादे पूरे करता हूँ और हमने किये है और इस कारेकरम में जो टोल के बात हुई है वो भी वादा महराष्ट के देवेंदर फंडविस ने टोल रद्द करके पूरा किया है मैं राहूल गांदी जी को एक ही प्राथना करूँगा राहूल जी जरा मराठी भी सिखिए ताकि आगे आपको कोई भी ट्विटर पर भेजने के पहले ता आपको आपको सही जानकारी मिल जाएगी